Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Armenia-Azerbaijan के conflict के बारे में, because इन दोनों के बीच में भी conflict हुआ है और ये conflict नागोर्नो काराबाख रीजन के वजह से हुआ है। सो इस लेक्चर में हम जानेंगे नागोर्नो काराबाख रीजन के बारे में, then what is C S two, आखिर सी एस टू क्या होता है, सो सी एस टू के बारे में देखेंगे, then South Caucasus region. So इस, इस सो ये जो Armenia-Azerbaijan जो कंट्री हैं वो साउथ कोकेशिया रीजन में आते हैं। सो साउथ कोकेशिया रीजन के बारे में जानेंगे। सो आगे सो अगर आप UPSC Library को फॉलो करना चाहते हैं तो सो UPSC Library आप टेली सो आप UPSC Library को Telegram, Facebook and Instagram follow कर सकते हैं। इन, इनके लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हो रखे हैं। सो, ये न्यूज चल रही है कि Armenia-Azerbaijan के बीच में क्लैशेस जो इस पहले से भी काफ़ी साल से ये क्लैशेस चल रहे थे वो बीच में रिज्यूम हो गए because of Nagorno Karabakh region के बीच में। सो सो ये जो रीजन है इसको कंट्रोल किया जाता है Armenia के बारे में, बट ये रीजन Azerbaijan के अंडर आता है। सो ये इस वजह से इन दोनों के बीच में इस रीजन की वजह से ये क्लैशेस हो रखे हैं। सो, इन दोनों को इन दोनों कंट्री को हम मैप में देखते हैं आखिर कहाँ है। सो, इस ये है Central Asia. So Central Asia में ये है Azerbaijan. सो Azerbaijan की ये एक कैपिटल है Baku. Then this is Armenia और ये सो ये नेबरिंग कंट्री है। सो Armenia-Azerbaijan, और Azerbaijan जो है वो एक लैंड लॉक कंट्री है because बेशक ये कैस्पियन सी से इसका वो है, बट ये कैस्पियन सी एक लैंड लॉक सी है because ये कैस्पियन सी किसी भी ग्लोबल सी से जितने भी है उससे इसका कनेक्शन नहीं है। सो इसी वजह से Azerbaijan एक लैंडलॉक कंट्री है और ऑल्सो Armenia ऑल्सो है एक लैंडलॉक कंट्री। सो because इसको ये बाकी अदर सीज का इसको एक्सेस नहीं है। सो इसी वजह से Armenia और Azerbaijan दोनों ही लैंडलॉक कंट्री है। इस चीज़ को आप याद रखना। सो, ये एक और अच्छी तरीके से मैप है। इस मैप में आपको अंदाजा लग जाएगा कि नागोर्नो काराबाख रीजन कहाँ है। सो ये Armenia है, ये Azerbaijan है। सो सो this सो ये वाला रीजन ही इसको नागोर्नो काराबाख रीजन बोलते हैं। ये रीजन आता तो वैसे Azerbaijan के अंदर है, बट इसको कंट्रोल किया जाता है अजर Armenia के बारे में, Armenia के द्वारा। सो इस चीज़ को याद रखना। सो सो ये Azerbaijan, ये Armenia है, ये Azerbaijan है। सो यहाँ पर ये जॉर्जिया है और यहाँ पर रशिया, then यहाँ पर आपको बताया था यहाँ कैस्पियन सी है। सो then इसके नीचे Armenia के साउथ में याद रखना कि यहाँ पर ये ईरान है, then इसके वेस्ट में टर्की आता है। सो इस चीज़ को याद रखना।
सो न्यूज़ चल रही है कि टेरिटोरी, सो इन दोनों के बीच में जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट है चल रहा है Armenia और Azerbaijan के बीच में over the Nagorno Karabakh region, ये मैंने आपको बता दिया। जो सो ये री इरप्टेड है विद हैवी क्लैश because ये काफ़ी सालों से इन दोनों के बीच में ये सब चीज़ें चल रहा है। सो ये दोबारा ये आ गए हैं। सो ये region disputed between Armenia and Azerbaijan has been resulted in the death of at least 200 civilians and Armenian combat. So इस सो इस वॉर की एक छोटी स्मॉल स्केल वॉर की वजह से, इस क्लैशेस की वजह से एटलीस्ट 200 से ज़्यादा सिविलियन की कैजुअलिटी डेथ हुई है। सो इस चीज़ को आप सो ये इस ये वॉर का एक रिजल्ट है। Then सो इसको इस चीज़ के बारे में हमें पढ़ना पड़ेगा आखिर ये नागोर्नो काराबाख रीजन है क्या, आखिर ये क्या। सो नागोर्नो काराबाख एक international recognise as a part of Azerbaijan. So so internationally इसको Azerbaijan का पार्ट मानते हैं, but most of the region is controlled by Armenia. So बेशक ये Azerbaijan का पार्ट है, बट इसको कंट्रोल किसके द्वारा किया जाता है, Armenia सेपरेटिस्ट के बारे में, मतलब ऑलमोस्ट Armenia के द्वारा ही इसको कंट्रोल किया जाता है। सो और इसके अलावा नागोर्नो काराबाख जो रीजन है उसमें जो 95% पॉपुलेशन है वो एथिकली अर्मेनियन, मतलब Armenian एथिकली अर्मेनियन है। सो 95 95% पॉपुलेशन उस रीजन की अर्मेनियन है। सो इसी वजह से Armenia उसको कंट्रोल करता है और बोलता है कि वहाँ की जो पॉपुलेशन है वो 95% अर्मेनियन है जो कि क्रिश्चियन है, इसी वजह से बोलता है कि वो रीजन हमें कंट्रोल करना चाहिए। बट Azerbaijan बोलता है कि ये पार्ट हमारा है तो इसी वजह से हम इसको कंट्रोल करेंगे। सो इसी वजह से Nagorno Karabakh has been part of Azerbaijan territory since the Soviet era, because ये दोनों because ये दोनों कंट्री जो Armenia और Azerbaijan Azerbaijan है, ये दोनों कंट्री पहले यूएसएस यूएसएसआर के बीच यूएसएसआर का पार्ट होता था। सो जब से यूएसएसआर वो डिस वो टूटा है, जब से फिर रसिया कंट्री बने तो इसका जो वो अलग कंट्री हुए तो इन दो, दो ये दोनों कंट्री भी उनमें से एक बनी थी जिसमें Armenia Azerbaijan. सो इसी वजह से ये पहले यूएस सोवियत एरा का पार्ट थी, सोवियत जो यूएसएसआर था उसका जो पार्ट थी पहले। सो, इस मैप में आपको क्लियर पता चल जाएगा ऐसा क्या। So this is Azerbaijan, this is Armenia. So Nagorno का ये ये पूरा रीजन इसको नागोर्नो काराबाख बोलते हैं। और ये जो पूरा टेरिटरी उसको कंट्रोल किसके अंदर, Armenia कंट्रोल ये रीजन टेरिटरी है जिसको नागोर्नो काराबाख है उसको Armenia कंट्रोल करता है, बट ये Azerbaijan कंट्रोल टेरिटरी है। सो, इसमें जो पूरा इस रीजन को कंट्रोल इसको करता है, ये ये इतना पार्ट इसका ये Azerbaijan के अंदर आता है। सो, इसमें पूरा पार्ट नहीं है, सो अलग अलग पार्ट है, इसको कंट्रोल किया जाता है। सो, इस चीज़ को आप याद रखना। सो बिफोर यूएसएसआर कोलैप्स दोनों कंट्री Armenia और Azerbaijan यूएसएसआर के पार्ट थे, ये तो मैंने आपको पहले बता दिया। सो, जब यूएसएसआर का जब टूटने का टाइम जो आया था, यूएसएसआर का जो टूटने के टाइम पर नागोर्नो काराबाख लेजिस्लेशन ने पहले एक रेजोल्यूशन पास किया जिसमें लिखा था कि Armenia को ज्वाइन करना, उसमें लिखा था कि हम हम Armenia कंट्री को ज्वाइन करना चाहते हैं, बट बट because इस जो जो कि नागोर्नो काराबाख रीजन जो 95% पॉपुलेशन है जो कि Armenia, जो मैंने बताया था कि Armenia की पॉपुलेशन 95% थी Armenia, इसी वजह से वो बोलते हैं कि हम Armenia को ज्वाइन करना चाहिए। इस वजह वहाँ के रीजन, वहाँ के रीजन में वहाँ के लेजिस्लेशन ने वो रिजोल्यूशन पास किया था। बट इस जब ये बात अजर, Azerbaijan को पता चली तो उसने इस पूरा इनकार कर दिया और बोला कि नागोर्नो काराबाख रीजन उसका पार्ट है, उसका लीगली पार्ट है। सो इसी वजह से Azerbaijan, Azerbaijan ने जितने भी वहाँ पर रेफरेंडम और रेजोल्यूशन हुए थे उन सबको मानने से इनकार कर दिया। सो इसी रीजन की वजह से वहाँ पर वॉर इरप्टेड होगी। सो इसी रीजन की वजह से war erupted between Armenia and Azerbaijan over the region and leaving behind the thousand of casualty and hundreds of refugee. So इसी वजह से वहाँ पर वॉर, वॉर इरप्टेड होगी, वहाँ वॉर होने लगी और इसी वजह से, इसी वॉर की वजह से वहाँ पर थाउजेंड्स ऑफ कैजुअलिटी, मतलब काफ़ी सारी कैजुअलिटी डेथ, लोगों की डेथ हुई और इसी वजह से वहाँ पर रिफ्यूजी, रिफ्यूजी क्राइसिस होने लगा because लोग इधर से उधर जाने लगे उस या उस एरिया को खाली करने से, इस वजह से वहाँ पर रिफ्यूजी होने लगे। सो, सो इस चीज़ को देखते हुए रसिया ने इन 1994 ने इस इशू पर दोनों कंट्री को मीडिएट करते हुए एक सीज फायर को प्लेस कर दिया वहाँ पर। सो इस सीज फायर को प्लेस कर दिया, बट बाकी इस तरह, बाकी और सीज फायर की तरह ये भी, ये सीज फायर भी ऑन पेपर ही प्रेजेंट रहा, ऑन प्रेजेंट रहा और सीज फायर को इतनी, इतने सो और, और इस सीज फायर को वॉलेशन दोनों कंट्रीज को द्वारा वॉलेशन करना। So, so ceasefire violation between Azerbaijan and Armenian troops because और हैवी कॉज, और जब इस सीज फायर को जब इसको इलीगल वॉयलेट किया, सो इसकी भी चीज वजह से thousands of death in the past decade. So इस सीज फायर को उन्होंने वॉयलेट किया, सो इसकी चीज, सो इसी चीज की वजह से thousands of death past, past में काफ़ी सारी डेथ हुई हैं। सो, सो और जो रिसेंट में जो अभी जो वॉर चल रही है, जो स्मॉल स्केल वॉर चल रही है, वो इसी चीज़ का ही पार्ट है। Then इसमें, इसमें न्यूज़ में आया कि इसमें पाकिस्तान सो Azerbaijan का, पाकिस्तान Azerbaijan का सपोर्ट दे रहा है because some Pakistani fighters, fighters supporting the Azerbaijan in the ground operation can not. इसमें Armenia के डिफेंस मिनिस्टर ने ऐसा बोला है। सो इसमें Azerbaijan के डिप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर ने बोल ऐसा बोला है कि we can't exclude this possibility of Pakistan national on the ground supporting Azerbaijan. ऐसा वहाँ Armenia के डिप्यूटी डिप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर ने अवेत एडोनेट उन्होंने ऐसा बोला है। सो इस चीज़ में पाकिस्तान Azerbaijan, Azerbaijan का साथ दे रहा है। सो और इसके अलावा उन्होंने बोल ऐसा और इसके अलावा उन्होंने ऐसा बोला है कि both Turkey and Pakistan, Turkey और Pakistan have pledged to their diplomatic and military support to Azer officially. और उसने ऐसा बोला कि बोथ टर्की और पाकिस्तान Azerbaijan को वो डिप्लोमेटिक और मिलिट्री, मिलिट्री सपोर्ट कर रहे हैं। सो because और ये जो टर्की और पाकिस्तान इस वजह से कर रहे हैं, टर्की का Armenia के साथ बीच फास्ट में काफ़ी वो, हम्म, रहा था कि अजरबा जो आर्मेनिया जेनोसाइड आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, सो आर्मेनिया जेनोसाइड की वजह से टर्की हमेशा Armenia, Armenia के खिलाफ होता है और, और इसी वजह से वो Azerbaijan, Azerbaijan का साथ दे रहा है। सो इसी चीज़ की वजह से टर्की Azerbaijan का साथ, और टर्की, और टर्की की वजह से पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान टर्की की वजह से Azerbaijan को सपोर्ट कर रहा है। सो इस चीज़ की वजह से टर्की सो टर्की हो गया, फिर then Azerbaijan, then Pakistan, ये तीन कंट्री एक साथ हो गए, फिर Armenia हो गया। सो सो इसी वजह, इसी चीज़ के बाद टर्की Azerbaijan का साथ दे रहा दे रहा है। Then इसके बाद इंडिया, और इसमें इंडिया Armenia का सपोर्ट दे रहा है because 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 Azerbaijan को पाकिस्तान का साथ मिला और टर्की का साथ मिला है। सो इसी चीज के और इंडिया Armenia का साथ दे रहा है। So also Pakistan is the only country, और इसकी वजह से पाकिस्तान जो ऐसा है सेकंड कंट्री था सो, जो कि Azerbaijan को, Azerbaijan की इंडिपेंडेंस को उसने रिकॉग्नाइज किया था आफ्टर टर्की। सो इसी चीज़ की वजह से पाकिस्तान और इसी चीज़ की वजह से पाकिस्तान Azerbaijan का साथ दे रहा था। और इसके अलावा Pakistan is the only country, Pakistan अकेला ऐसा कंट्री है कि it does not recognise the Armenia as the independent state. वो Armenia को एज ए एज ए कंट्री मानता भी नहीं है। सो और and fully support the Azerbaijan position, और इसी वजह से, वजह से वो Azerbaijan के पोजीशन को और ज़्यादा सपोर्ट करता है। Then इसके बाद इसमें पढ़ते हैं, सो इसमें Azerbaijan और Armenia के पॉपुलेशन और इथनिक रूप के बारे में। सो Armenia उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज आर्मेनियन है। Then वहाँ पर 98% आर्मेनियन लोग रहते हैं, बाकी अदर लोग रहते हैं। सो इसके जो मेन रिलीजन है वो क्रिश्चियनिटी है, क्रिश्चियनिटी मेन रिलीजन है। सो वहाँ के जो पॉपुलेशन है Armenia की वो 29.7 लाख है, ऑलमोस्ट 30 लाख के इक्वल है। Then सो 30 लाख हो गया। Then इसके बाद आया Azerbaijan. सो Azerbaijan के इतने ग्रुप, वहाँ पर 91% लोग Azerbaijan है और वहाँ का मोस्ट मेनली रिलीजन है इस्लाम। सो वहाँ पर 96.9% लोग इस्लाम को फॉलो करते हैं। और Azerbaijan की पॉपुलेशन 99.8 लाख, मतलब ऑलमोस्ट एक, एक करोड़ हो गया। सो इस चीज़ को याद रखना, Azerbaijan की पॉपुलेशन Armenia से ज़्यादा, फिर भी Armenia Azerbaijan पर भारी पड़ रहा है इस वॉर में। Then इस चीज़ की वजह से बाकी वहाँ पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। सो इस चीज़ की वजह से वहाँ पर जो साउथ को, because Armenia then Azerbaijan South Caucasian region, South Caucasus region में आते हैं। सो इस चीज़ की वजह से वहाँ पर और ये रिसेंट जो टेंशन हुई तो इस रीजन वहाँ पर इस रीजन में डीस्टेबलाइजेशन क्रिएट हो गया, वहाँ पर उस चीज़ के और टेंशन क्रिएट होने लगी। सो इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा। Then this may cause a social unrest in the region which is already suffering from COVID nineteen pandemic. So इस चीज़ की वजह से और सोशल सोशल अनरेस्ट क्रिएट हो गया, जो ऑलरेडी वो रीजन कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को और सफ़र कर रहा था, और ये, और ये बिल्कुल आग में घी की तरह काम कर रहा है। सो इस चीज़ को याद रखना। Then इसमें जो फिर आया है कि साउथ कोकेशन रीजन के बारे में, सो इस चीज़ में हमें कोकेशन रीजन को पढ़ना पड़ेगा। सो कोकेशन रीजन वो कि ये पार्ट है। सो कोकेशन जो कोकेशन रीजन है वो बॉर्डर यूरोप और एशिया के बीच में जो बॉर्डर है और जो ब्लैक एंड कैस्पियन सी के बीच में जो लैंड आता है उसको बोलते हैं कोकेशन सी।
सो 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 इसके बाद it is home the Caucasian mountain and which is contain Europe की highest mountain Mount Mount Elbrus. So जो माउंट एल्ब्रुस है वो कोकेशन माउंटेन में ही आता है। सो इस चीज को याद रखना, माउंट एल्ब्रुस, सो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। देन पॉलिटिकली कोकेशन रीजन को हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक होगा नॉर्थ वाला पार्ट, देन साउथ वाला पार्ट। सो इस पिक्चर में आपको थोड़ा ऑल क्लियर हो जाएगा। सो ये हो जाता है कोकेशन। सो इस पूरे रीजन को हम कोकेशन रीजन बोलते हैं। सो ये हो गया नॉर्थ पार्ट, इसको नॉर्थ कोकेशन बोलते हैं। देन इसको साउथ पार्ट, इसको साउथ कोकेसस बोलते हैं। सो इस चीज को याद रखना। और ये कैस्पियन सी और देन ये ब्लैक सी। सो ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में जो लैंड आ रहा है उसको कोकेसस पार्ट रीजन बोलते हैं। सो सो इस नॉर्थ कोकेसस में रशिया आ जाता है, देन साउथ में आ जाता है ईरान आ जाता है, और वेस्ट में टर्की आ जाता है, और ईस्ट में, ईस्ट में कैस्पियन सी आ जाता है। इस चीज को आप याद रखना। देन इसके बाद में यहाँ पर फिर इस वॉर में ग्लोबल पॉलिटिक्स आखिर क्या रोल प्ले करने। सो सो इस चीज में रशिया के जो रशिया के काफी क्लोज टाइज हैं Armenia के साथ, वाइल बट इसके अलावा टर्की और यूएसए वो Azerbaijan को सपोर्ट कर रही हैं, और ईरान की जो एक लार्ज अजरी माइनॉरिटी है वो Azerbaijan को कब Azerbaijan को सपोर्ट कर रही हैं। सो इस चीज की वजह से so which escalates crisis in tension actor involve. So इस चीज की वजह से इस छोटी स्मॉल स्केल वॉर में काफी सारे प्लेयर इन्वॉल्व हो जाते हैं। और इसके अलावा रसिया जो कि Armenia को सपोर्ट कर रहा है, रसिया और इसराइल और बाकी इसके अलावा आकी जो अदर कंट्रीज हैं वो सप्लाई कर रहे हैं दोनों कंट्रीज को आर्म्स। सो बेशक वो रसिया Armenia को साथ दे रहा है, बट बट जब ट्रेड की बात आती है या फिर किसी बाकी मनी की बात आती है तो वो दोनों कंट्रीज को साथ आता है। सो दोनों कंट्रीज को वो वॉर वो या डिफेंस प्रोक्योरमेंट सप्लाई कर। सो इसराइल और रशिया दोनों ही countries have been supplying arms to both the country despite the arm embargo by the United Nation. So United Nation की वजह, यूनाइटेड नेशन ने मना किया कि जहां भी वॉर वॉर पीरियड या यहाँ भी वॉर एरिया वहां पर आर्म्स की खरीदारी मना है। सो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए उस चीज को और इग्नोर करते हुए बाकी अदर कंट्रीज इन दोनों कंट्रीज को Armenia-Azerbaijan कंट्रीज को वॉर प्रोक्योरमेंट या डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोवाइड कर रही हैं। देन इस चीज में सो इस छोटी चीज में स्मॉल स्केल वॉर में सीएसटीयू का काफी बड़ा मेन रोल है। सो इस सीएसटीयू को बोलते हैं collective security treaty organisation, because so इस कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन को वो एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है जो कि साइन किया गया था 15 मई 1992 को। सो इस हो सो ये सीएसटीयू एक, एक तरह का military military alliance same as NATO, NATO जो कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है। सो इसकी तरह ही ये सीएसटीयू है। सो इस बट ये सीएसटीयू एक, एक छोटा नाटो की, नाटो एक काफी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, काफी बड़ा मिलिट्री अलायंस है। सीएसटीयू एक छोटा स्मॉल स्केल के लेवल का ही एक है मिलिट्री अलायंस है। सो इस चीज को याद रखना।
सो, इसमें जो सी एस टी यू में इसमें जो इसको इसके सात मेंबर हैं, सो इस सात मेंबर इसके हैं। आ, ये सी एस टी यू में जो सात मेंबर ये है कि लाइक इसमें Armenia हो गया, बेलारूस हो गया, कजाकिस्तान हो गया, Kyrgyzstan, then Russia, Tajikistan, Uzbekistan, Tajikistan sorry. So अगर Armenia पर कोई भी अटैक करता है तो मतलब वो सी एस टी यू के सारे सब कंट्री पर वो अटैक कर रहा है। सो इसी चीज़ की वजह से इस इस, इस मिलिट्री अलायंस, इस मिलिट्री अलायंस की वैल्यू काफ़ी इंक्रीज हो जाती है। सो इसी चीज़ को देखते हुए सभी की नज़र रशिया पर डिपेंड, रशिया पर टिकी हुई है, because अगर कोई भी Armenia पर अटैक करता है मतलब बाकी सात कंट्रीज पर उन्होंने बाकी सात, बाकी सात कंट्रीज पर उन्होंने अटैक कर दिया। सो इस चीज़ को इसी वजह से, इसी चीज़ की वजह से इस सी एस टी यू को वो काफ़ी देखा जा रहा है, because इसमें एक इसमें because इसमें लिखा हुआ है कि साइनेट, because इसके जो भी साइनेटरीज हैं वो not be able to join other military alliance. So इसके जो साइनेटरी हैं वो अदर किसी मिलिट्री अलायंस को ज्वाइन नहीं करते, बट इसमें ये कि वाई एग्रेशन अगेंस्ट वन, अगर किसी एक कंट्री, किसी एक साइनेटरीज के खिलाफ अगर किसी को एग्रेशन होता है तो it would be perceived as a aggression against also. अगर किसी एक के खिलाफ होता है बट इसका मतलब हम देखा जाए कि इसमें सभी के खिलाफ हुआ है। सो इसमें नाटो की तरह इसमें दे रखा है। सो इसी चीज़ को आप याद रखना। देन इसमें देखना पड़ेगा कि इस वॉर, इस वॉर की वजह से इंडिया पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। सो इंडिया का Armenia के साथ काफ़ी अच्छे रिलेशन है। So India Armenia bilateral cooperation जो लास्ट में इन रिसेंट टाइम में काफ़ी रैपिड ग्रोथ आई है। और अभी रिसेंट 2017 में हमारे vice president mister Venkaiah Naidu वो Armenia के येरेवन कंट्री, येरेवन सिटीज़ को उन्होंने विजिट किया था 2017 में। देन इसके अलावा Armenia ने इंडिया की इंडिजीनियस जो इंडिजीनियस या मेड इन इंडिया जो बने उस स्वाति मिलिट्री रेडार सिस्टम को उन्होंने प्रोक्योर किया था Armenia ने, इंडिया का जो बना हो स्वाति। ये एक ये एस एस फोर हंड्रेड की तरह ही स्वाति मिलिट्री रेडार रेडार सिस्टम है। सो इसको चीज़ वजह सो 2020 के मार्च महीने में इसको प्रोक्योर किया था Armenia. सो इस चीज़ की वजह से इंडिया के लिए Armenia की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। सो इसी चीज़ की वजह से इंडिया Armenia को सपोर्ट कर रहा है। बट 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 इस चीज़ को याद रखना कि close relation with India are vital importance for Armenia but as a provided counter balance to rival. So एक ये तो एक मेन परस्पेक्टिव अलग है। इसके अलावा एक ये भी है कि जो राइवलरी चल रही है कि Azerbaijan, पाकिस्तान, टर्की की वजह से इस चीज़ को, इस चीज़ की वजह से इंडिया Armenia को सपोर्ट कर रहा है because of Turkey and Pakistan. So because Turkey और पाकिस्तान Azerbaijan का सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा India also part of international north south transport corridor, जो कि एक multi modal network ship rail and road route है। मतलब एक शिप रेल रोड रूट नेटवर्क है उसको बोलते हैं international north south transport corridor. So इसमें India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia, Central Asia, Europe के कंट्रीज इसमें शामिल हैं। सो सो इस चीज़ को याद रखना पड़ेगा। इस आप इस चीज़ को इस मैप में देखें, इसमें थोड़ा क्लियर पता चल जाएगा। सो सो इस पिक में आपको क्लियर पता चल जाएगा international so north south transport corridor के बारे में। सो पहले इंडिया को अगर रशिया में कोई चीज़ पहुंचानी होती तो सो यहाँ से अरेबियन अरेबियन सी से होते हुए फिर इस यहाँ सुएज केनाल, यहाँ पे सुएज केनाल उसको क्रॉस करते हुए, देन मेडिटेरेनियन सी से होते हुए, देन यहाँ पे स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर को क्रॉस करते हुए नॉर्थ सी से होते फिर यहाँ पे इंग्लिश चैनल को क्रॉस करते हुए इतना देन बाल्टिक सी से होते फिर यहाँ यहाँ पे फिर इसी वजह से फिर यहाँ पर रशिया को चीज़ें प्रोवाइड करनी। सो इस, इसको इस इतने बड़े रास्ता को बाईपास करने के लिए हमने नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर को जो ज्वाइन किया। सो इस चीज़ से सो इसमें अब इंडिया को ये बेनिफिट मिलेगा। सो ये काफ़ी छोटा रूट हो जाता है। सो इसमें ईरान आ जाता है, देन अजरबैजान, देन यहाँ पे कजाकिस्तान, देन देन यहाँ पर रशिया। सो इस इस सो अगर हमें रशिया को कोई चीज़ पहुँचानी होती है तो हम सो हम यहाँ पर इस रूट को हम यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी हमारे लिए वो कॉस्ट बेनिफिट काफ़ी अच्छा है। सो इस चीज़ की वजह से हमने इसको इसको हमने ज्वाइन किया। सो इसी वजह से India is a part of international north south transport corridor. Then इसके अलावा इंडिया के इंडिया का जो ओ एन जी सी विदेश है उसकी इन्वेस्टमेंट है Azerbaijan में, Azerbaijan के अजेरी चिराग गुनासल ऑयल फील्ड में, जो एंड बाकू के तिब्लिसी सेहान पाइपलाइन में। सो इंडिया की ओ एन जी सी की इन्वेस्टमेंट इन सब चीज़ें। बट इसके अलावा Azerbaijan पाकिस्तान को सपोर्ट करता है on the issue of Kashmir, Kashmir के इशू पर Azerbaijan पाकिस्तान को सपोर्ट करता है। सो इंडिया को ये चीज़ माइंड में रखते हुए एंड याद रखना चाहिए। और इसी चीज़ की वजह से इंडिया हमेशा Armenia को सपोर्ट करता है in despite of Azerbaijan. So इस चीज़ को याद रखना। सो, आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं है तो please subscribe the UPSC library, UPSC subscribe करना और and press the bell icon for more updates. धन्यवाद। केम छो।